ये जो टॉपिक है ना प्रोबेबिलिटी, अब मुझे तो बहुत आसान लगता है, लेकिन मैं इसको इसलिए इंपॉर्टेंट समझता हूँ क्योंकि most of the student find it difficult to solve. बहुत बच्चों को प्रोबेबिलिटी का नाम सुन के भी ना डर लगता है। मेरे पास भी ऑफलाइन में बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कहीं ना कहीं डिमांड करते हैं कि सर इस पर्टिकुलर टॉपिक को पढ़ाओ। देखिए RIMC में तो बहुत सिंपल प्रोबेबिलिटी आपसे पूछी जाती है। प्रोबेबिलिटी का अगर आप नेक्स्ट लेवल देखोगे या एडवांस वर्जन देखोगे तो कहीं ना कहीं प्रोबेबिलिटी अपने आप में परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन को भी इंक्लूड करती है, ठीक है। क्योंकि बेसिकली क्या है ना, प्रोबेबिलिटी एक रेशियो है। किसका रेशियो है? हमारे फेवरेबल आउटकम का और टोटल नंबर ऑफ आउटकम का। तो ये जो फेवरेबल आउटकम और जो टोटल नंबर ऑफ आउटकम को निकालने का तरीका है जो RIMC पूछता है, उसमें तो बड़ा सिंपल तरीका है। लेकिन जब ये कॉम्प्लेक्स बनता है, जैसे मैं आपसे बोलूँ कि अगर if you have a pack of cards, 52 cards हैं आपके पास, उसमें दो कार्ड्स निकालने के कितने तरीके हैं, तो दो कार्ड्स तो कुछ भी हो सकते हैं यार। तो वहाँ पर permutation combination comes into picture. लेकिन अगर एक ही कार्ड निकालना है तो फिर वो ऐसे क्वेश्चंस आपसे RIMC में पूछ लेगा, या अगर आप डाइस थ्रो करते हो, ऐसे क्वेश्चंस आपसे RIMC में पूछे जाएंगे जहाँ पर सैम्पल स्पेस या फेवरेबल आउटकम निकालना आपके लिए आसान हो, जहाँ पर आपको परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन का यूज़ ना करना पड़े। तो उसी तरीके से पहले मैं प्रोबेबिलिटी क्या है वो मैं आपको बता दूं, और उसके बाद एक क्वेश्चन करेंगे सिंपल जो आपसे RIMC में पूछा जाता है, ठीक है। देखिए बेसिकली प्रोबेबिलिटी मैंने अभी आपको बताया कि प्रोबेबिलिटी क्या है, एक रेशियो है। क्या है? रेशियो है। किसका रेशियो है? It is a ratio of favourable outcome, favourable outcome and total outcome, favourable and total number of outcomes, ठीक है। अब ये क्या बोल रहे हो सर, हमारे कुछ समझ में नहीं आ रहा, ये आपने क्या बोल दिया सर, ये कुछ समझ में नहीं आया। तो आप लोग सुन लीजिए पहले। देखिए सबसे पहले तो प्रोबेबिलिटी का जो लिटरल मीनिंग है ना, प्रोबेबिलिटी का लिटरल मीनिंग है चांस, चांस पे डांस, ठीक है। देखिए चांस की बात हम कब करते हैं, जहां पर हमें श्योरिटी नहीं होती कि ऐसा होगा या नहीं होगा, ठीक है। हमने RIMC का एग्जाम दिया, पास होंगे नहीं होंगे श्योरिटी नहीं है, तो हम वहाँ पर चांस की बात करते हैं या प्रोबेबिलिटी की बात करते हैं। हम बोलते हैं ना, हम बोलते हैं ना कितने चांसेस हैं पास होने के, क्या प्रोबेबिलिटी है पास होने की, जहाँ पर आ, बारिश होगी नहीं होगी, ठीक है। यहाँ पर हम प्रोबेबिलिटी की बात करेंगे क्योंकि this are not certain events, यहाँ पर श्योरिटी नहीं है, ठीक है। तो ऐसे एक्सपेरिमेंट्स को जहाँ पर श्योरिटी नहीं होती इनको हम रैंडम एक्सपेरिमेंट्स कहते हैं, ठीक है। So this are all random experiments where you can not surely say कि भैया ये आउटकम आने वाला है। अगर मैं सिक्का भी उछालूँ ना तो हेड आएगा टेल आएगा, आप हंड्रेड परसेंट के साथ नहीं कह सकते, ठीक है। ये मत कह देना सर हेड आया देखो, फिर उछाला फिर हेड आ गया। अरे अगर आप इन्फानाइट टाइम्स, अगर आप if you will toss a coin infinite times you can get head और infinite times you can get tail, तो वहाँ पर श्योरिटी नहीं है। तो जिन जिन एक्सपेरिमेंट्स में श्योरिटी नहीं है ऐसे एक्सपेरिमेंट्स को हम रैंडम एक्सपेरिमेंट्स कहते हैं, और वहीं प्रोबेबिलिटी यूज भी होती है। और जो श्योर इवेंट है यार उसमें क्या, जैसे अगर मैं खाना खाऊंगा तो मोटा ही होऊंगा अगर मैं ओवर ईटिंग करूँगा, तो वहाँ पर प्रोबेबिलिटी थोड़ा होगी। अगर कोई मुझसे बच्चा पूछेगा सर मेरे ना मैं रोज़ पिज़्ज़ा खाऊं और कोल्ड ड्रिंक पीऊँ तो मेरी क्या प्रोबेबिलिटी है कि मैं मोटा हो जाऊँगा? अबे हंड्रेड परसेंट है यार, वो तो वो तो एक श्योर इवेंट है ना, वो तो होना ही होना है, ठीक है। तो बेसिकली प्रोबेबिलिटी की बात हम तब करेंगे जहाँ पर आप श्योरली आउटकम नहीं बता सकते कि क्या होने वाला है। जैसे कि मैंने कुछ एग्जांपल दिए, जैसे कि rolling a dice also, tossing a coin, ठीक है। उसके अलावा जैसे वेदर, मैंने आपको बताया बारिश होगी नहीं होगी, इसलिए वेदर में भी हम लोग बहुत बात करते हैं प्रोबेबिलिटी की ना। वेदर डिपार्टमेंट वाले या मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट वाले भी हमें बताते हैं कि आज बारिश होगी या नहीं होगी, वो भी श्योर नहीं होता। आपने ये ऑब्जर्व तो किया होगा, क्योंकि जिस दिन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट वाले कहेंगे बारिश होगी उस दिन बारिश होती नहीं है, ठीक है। ये आपने ऑब्जर्व किया होगा। जिस दिन School की छुट्टी होगी बारिश की वजह से ना, वो पहले ही फोरकास्ट करते हैं और कहते हैं कि कल बहुत भारी वर्षा होगी, इसकी वजह से हम School ऑफ कर रहे हैं, डीएम के ऑर्डर्स आते हैं, और उसी दिन आप क्या पाएंगे कि उसी दिन आपको बारिश नहीं देखने को मिलती है। तो कहीं कभी ना कभी वेदर डिपार्टमेंट वाले भी प्रॉपरली उसको प्रेडिक्ट नहीं कर पाते, because because these events are not sure events, okay. यहाँ पर आउटकम इज नॉट सर्टेन। तो याद रखना कि प्रोबेबिलिटी या चांस की बात हम तभी करेंगे जब हमारे पास हमारे पास रैंडम एक्सपेरिमेंट्स आएंगे। रैंडम एक्सपेरिमेंट्स का मतलब है जिसका आउटकम आप श्योरली नहीं बता सकते कि क्या होने वाला है, ओके। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे पास भी पेरेंट्स आते हैं और बोलते हैं सर हमारे बच्चे की क्या गारंटी है, तो मैं उनसे बोलता हूँ कि गारंटी मत बोलो, प्रोबेबिलिटी बोलो। और प्रोबेबिलिटी भी उसकी जो परफॉर्मेंस है उसको देखकर ही बताएंगे हम, ठीक है। एक चांस बताएंगे कितने चांसेस हैं। मैं कहूँगा जैसे पेरेंट्स पूछते हैं सर मेरे बच्चे के क्या चांसेस हैं, तो मैं बोलता हूँ हाँ ये सही क्वेश्चन पूछा आपने, क्या गारंटी है? तो गारंटी नहीं बेटा, क्योंकि आउटपुट इज नॉट सर्टेन ना, कुछ भी हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि जो पढ़, जो पढ़ाई में बच्चा अच्छा है उसने एग्ज़ाम दिया, इट्स नॉट हंड्रेड परसेंट कि उसका RIMC का एग्ज़ाम क्वालिफाई होगा, ठीक है। और जो बच्चा ठीक ठाक है, एवरेज है, उसका भी आई कैन नॉट से कि हंड्रेड परसेंट मैं ये बोलूँ कि वो एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं करेगा, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर जो मैं फेवरेबल आउटकम्स निकाल रहा हूँ ये सारे रैंडम एक्सपेरिमेंट्स के ही निकाल रहा हूँ, और जो मैं टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स भी निकालूंगा ये भी रैंडम एक्सपेरिमेंट के निकालूंगा, ठीक है। जैसे कि एक छोटा सा एग्जांपल देख लीजिए आप, जैसे कि अगर मैं एक एक्सपेरिमेंट लूँ, I have taken a experiment और वो मैंने ले लिया टॉसिंग अ कॉइन। अगर आप किसी भी कॉइन को टॉस करते हैं तो बेसिकली इसके जो आउटकम्स होंगे, टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स, उसको हम सैम्पल स्पेस कहते हैं, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स को ही हम लोग सैम्पल स्पेस भी कहते हैं। एक नया टर्म पिक्चर में आया है जिसको हम बोलते हैं सैम्पल स्पेस, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम या सैम्पल स्पेस को हम एस से रिप्रेजेंट करते हैं। थोड़ा सा सेट थ्योरी का यूज़ करेंगे, इस तरीके से हम लोग सेट्स में दिखाएंगे कि टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितना होगा। If you toss a coin, क्या आने वाला है, या तो हेड आएगा तो टेल आएगा। So this is nothing but the total number of outcomes. इसको हम क्या बोलते हैं, सैम्पल स्पेस।
अब इसमें जो इवेंट्स हैं बेटा, इस सैंपल स्पेस में जो इवेंट्स हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल वेदर मैंने ले लिया, एक एक वेदर का प्रिडिक्शन एक रैंडम एक्सपेरिमेंट है, तो उस वेदर के अंदर क्या क्या मेरे टोटल आउटकम्स आ सकते हैं, कुछ भी आ सकता है ना, वेदर क्लाउडी भी हो सकता है, विंडी भी हो सकता है, रेनफॉल भी हो सकता है, क्या पता स्नोफॉल भी हो सकता है किसी एरियाज में, thunderstorm, hail storm, so there are lots of things, lots of sample space. लेकिन मैं आपसे पूछता क्या हूँ, प्रोबेबिलिटी हम पूछते किसकी है, बारिश होने की प्रोबेबिलिटी क्या है, ठीक है, बर्फ गिरने की प्रोबेबिलिटी क्या है, ओले गिरने की, हेल स्टॉर्म गिरने की प्रोबेबिलिटी क्या है। तो हम जो प्रोबेबिलिटी पूछते हैं वो हम इवेंट्स की पूछते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर ये नहीं पूछूँगा कि हेड और टेल, सिंपली या तो हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या है या तो टेल आने की प्रोबेबिलिटी क्या है। So these are all events. तो सैंपल स्पेस के जो इंडिविजुअल पार्ट्स हैं उसको हम लोग इवेंट्स बोलते हैं, we call we call it events, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर बात करूँ total number of sample space कितने हैं, दो सैंपल स्पेस है, ठीक है। We can also find the cardinality also. Cardinality का मतलब होता है कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं किसी भी सेट्स के अंदर। तो अगर मैं एन ऑफ एस करके निकालूं तो कितने आ जाएँगे, दो आ जाएँगे। एन ऑफ एस का मतलब है how many elements are there in this set of sample space, इसके अंदर कितने आपके एलिमेंट्स हैं, कितने एलिमेंट है, दो एलिमेंट है, तो N of S is equal to two हो गया, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा एक बड़ा सैंपल स्पेस ले लेता हूं मैं। अगर मैं बोलूँगा टॉसिंग टॉसिंग टू कॉइन्स, अगर मैं दो कॉइन्स को टॉस करूं तो यहाँ पर सैंपल स्पेस कितना हो जाएगा, दो कॉइन्स में देखो ये समझ पा रहे हो ना आप, दोनों हेड आ सकता है, या एक हेड दूसरा टेल, या एक टेल दूसरा हेड, या दोनों टेल। तो यहाँ पर मेरा सैंपल स्पेस थोड़ा सा और बढ़ गया। अगर आप तीन कॉइन्स को टॉस करेंगे सैंपल स्पेस और बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये ये सैंपल स्पेस निकालना इट्स वेरी ईजी, कोई टफ नहीं है। और यहाँ पर फेवरेबल भी निकालना आपको टफ नहीं लगेगा। अगर मुझसे बोलेगा find the probability, find the probability of at least of of at least one head, at least one head, तो ये जो मैं प्रोबेबिलिटी निकाल रहा हूँ ना एटलीस्ट वन हेड, ये मेरा इवेंट है बेटा, इवेंट। तो पहले इस एटलीस्ट वन हेड वाले इवेंट को निकाल लेते हैं। सपोज ई से मैं इसको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, और ये मेरा फेवरेबल आउटकम भी है, इसी को हम फेवरेबल आउटकम बोलते हैं, जो हमें निकालना है वो हमारा फेवरेबल है ना। टोटल नंबर तो हमने निकाल दिया sample space. At least one head का मतलब होता है कि कम से कम एक हेड, कम से कम का मतलब होता है कि एक हेड से नीचे नहीं होनी चाहिए बात, ऊपर कितनी भी हो सकती है, जितने सैंपल स्पेस में मैक्सिमम हेड है वो तो आएगा ही आएगा, लेकिन एक से मिनिमम नहीं होना चाहिए। तो इवेंट में मेरे क्या क्या आ जाएँगे, एटलीस्ट वन हेड का मतलब है देखो दो भी आ जाएँगे। अगर मैं आपसे कहूँ चलो पिकनिक चलते हैं, कम से कम दस रुपये लाने, और मैक्सिमम सौ रुपये। तो कम से कम दस वाला सौ तक जा सकता है, दस भी ला सकता है, बीस भी ला सकता है, लेकिन दस से कम नहीं लाएगा। ओके, अगर मैं कम से कम दस रुपये कहूँगा, if I say at least ten rupees तो लाने लाने हैं, तो सब बच्चे कम से कम टेन तो लाएंगे लाएंगे, उसके ऊपर की लिमिट है उनकी। कहाँ तक है? जहाँ तक हंड्रेड। जैसे यहाँ पर क्या है, एटलीस्ट वन हेड का मतलब क्या है, ज़्यादा ऊपर की लिमिट क्या है, दो ही हेड तो है इसमें, इससे ऊपर तो जा नहीं सकता ना हम सैंपल स्पेस से ऊपर। तो यहाँ पर ध्यान रखना कि कम से कम एक हेड का मतलब क्या है, वो दो हेड भी ला सकता है कोई, एक हेड वाले तो आएंगे ही आएंगे इसमें, लेकिन दोनों टेल वाले नहीं हो सकते क्योंकि टेल वाले में एक भी हेड नहीं है। तो ये मेरा क्या हो गया, इवेंट हो गया। कौन सा इवेंट है, एटलीस्ट वन हेड। तो ये मेरे फेवरेबल आउटकम हो गए। फेवरेबल आउटकम क्या है, एन ऑफ ई, अगर इसकी मैं कार्डिनलिटी निकालूंगा मतलब टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितना आ जाएंगे, थ्री, और यहाँ पर जो सैंपल स्पेस है उसकी कार्डिनलिटी कितनी आ गई, फोर। तो अब मुझसे अगर कोई प्रोबेबिलिटी पूछेगा what is the probability of this event E, तो आप बोलोगे favourable outcome which is three upon total number of sample space three upon four. Three upon four का मतलब है seventy five percent is the probability कि एटलीस्ट वन हेड आ सकता है। तो probability is nothing but the ratio of your favourable outcome and the total number of sample space या टोटल नंबर ऑफ आउटकम। ठीक है, तो इसी रेशियो को तो हम प्रोबेबिलिटी बोलते हैं। लेकिन आपको क्या निकालना आना चाहिए, एक तो सैंपल स्पेस आपको निकालना आना चाहिए, और आपको क्या निकालना आना चाहिए जो आपका फेवरेबल आउटकम है, फिर तो उसको डिवाइड ही करना है। और आप इसको ना फ्रैक्शन में भी रिप्रेजेंट करते हो, ठीक है, आप इसको परसेंटेज में भी रिप्रेजेंट करते हो। Three by four into hundred कर लोगे तो it is going to come seventy five percent. जैसे हम चांसेस बोलते हैं ना, आप बोलते हो यार सर हाफ चांसेस है मेरे, हाफ चांस का मतलब क्या है, half you are telling the probability in in fraction. अगर आप बोलोगे सर फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हैं, तो फिफ्टी परसेंट क्या है, fifty percent it is nothing but आप मुझे परसेंटेज में बता रहे हो प्रोबेबिलिटी। तो प्रोबेबिलिटी को आप परसेंटेज में भी रिप्रेजेंट कर सकते हो। अगर आप परसेंटेज में रिप्रेजेंट करोगे तो प्रोबेबिलिटी की वैल्यू जीरो टू हंड्रेड परसेंट जाएगी, ठीक है, हंड्रेड परसेंट से ऊपर नहीं होती प्रोबेबिलिटी। फ्रैक्शन की बात करोगे तो जीरो टू वन, जैसे हम लोग वर्क को लेते हैं ना, वर्क को जीरो से वन लेते हैं ना, ठीक है, उसी तरीके से प्रोबेबिलिटी भी है। अच्छा, अगर ये चीज़ें क्लियर है तो अगर मैं एक क्वेश्चन कर लूँ आपके साथ, एक क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन आपको दिया है if two unbiased dice are thrown. अब देखिए डाइस के बारे में भी मैं आपको बता दूं, और दो डाइस की बात कर रही है, अगर मैं एक डाइस को थ्रो करूं, वन डाइस अगर मैं थ्रो करूंगा तो क्या आ जाएगा sample space, one two three four five six, this this is going to be my sample space. अगर मैं दो डाइस को थ्रो करूंगा, if I throw two dice, तो वहां पर कॉम्बिनेशन क्या क्या बनेगा। देखो पहले मैं दो डाइस का सैंपल स्पेस बना के दिखाता हूँ। एक डाइस का बना दिया ना, अगर आप एक पासा फेंकेंगे, वो आता है ना लूडो में, अगर आप एक डाइस को थ्रो करोगे तो वन भी आ सकता है, टू भी आ सकता है, थ्री भी आ सकता है, ये मेरे टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स है। लेकिन अगर मैं दो डाइस की बात करूं, ध्यान से देखना, ये अच्छा है, if I talk about two dice, तो टू डाइस में क्या क्या आ सकता है सैंपल स्पेस मेरा, देखिए दोनों वन आ सकते हैं।
एक वन के साथ एक टू आ सकता है, एक वन के साथ एक थ्री आ सकता है, वन के साथ फोर आ सकता है, वन के साथ फाइव आ सकता है, वन के साथ सिक्स आ सकता है। बल्कि इसको मैं ऐसे रो में बनाता हूँ, one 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 two one three one four one five one six. One के साथ एक कॉम्बिनेशन आ सकता है। दो डाइस है ना, पहली डाइस में वन आया, दूसरी डाइस में भी वन आया, ये भी पॉसिबिलिटी है। ये मैंने सारे पॉसिबिलिटी लिख रहा हूँ यहाँ पर, उसी को हम सैंपल स्पेस कहते हैं। या तो two one two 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 three two four two five two six, या तो three one three two three three. ये सैंपल स्पेस दिखाना जरूरी है, इससे बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। दो डाइस का सैंपल स्पेस बहुत इंपॉर्टेंट है। थ्री थ्री थ्री, ये RIMC का सवाल है जो मैं आपको करवा रहा हूँ, कुछ भी पूछ सकता है इससे। Four one four two four three four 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 five four six, इसलिए पूरा सैंपल स्पेस लिख रहा हूँ। Five one five two five three five four five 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 six, then six one six two six three six four six five six six. तो ये सिक्स बाई सिक्स का बन रहा है, इसका मतलब the total number of sample space या उसकी जो कार्डिनलिटी की बात करूँ वो थर्टी सिक्स है। कितनी है? Thirty six. Thirty six elements आपको सामने दिख रहे होंगे यहाँ पर। अब मुझसे क्या पूछ रहा है, गेटिंग सम फाइव, तो फाइव वाले सम वाले जो मेरे एलिमेंट्स होंगे वो मेरे फेवरेबल होंगे। फाइव कहाँ आ रहा भैया? यहाँ आ रहा फाइव, यहाँ फाइव आ रहा, यहाँ फाइव आ रहा, यहाँ फाइव आ रहा, ये तो है फाइव वाले। खास बात यह है कि इसमें इस तरीके से एक पैटर्न बन जाता है और आप बहुत ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हो। सिक्स वाले होते तो ये होते, सेवन वाले होते तो ये होते, ओके, कुछ भी पूछ सकता है। तो ये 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 मेरे फेवरेबल आउटकम है जिसका सम कितना आ रहा है फाइव। इसके अलावा कोई और है? हाँ भाई, कोई और है जहां पर सम फाइव आ रहा है। तो इस तो probability of getting sum five, what is the probability कि सम फाइव आए is equal to favourable outcome कितना है one two three four, favourable outcome four है और upon total number of sample space कितना है मेरा थर्टी सिक्स है। तो फोर वन ज़ा फोर, फोर नाइन ज़ा one upon nine will come the probability. Okay, one upon nine probability आएगी। सैंपल स्पेस बनाइएगा, दस नंबर का सवाल अगर RIMC में आएगा तो सैंपल स्पेस भी बनाना जरूरी है, ठीक है। आई होप आपको प्रोबेबिलिटी अच्छे से समझ में आई होगी। लास्ट सेवन ईयर्स के सारे क्वेश्चंस कर लेना, टफ नहीं पूछेगा आपसे, इजी था फेवरेबल और total number of sample space निकालना। इसमें कुछ और एडवांस क्वेश्चन जरूर बताऊंगा जहां पर पीएनसी का यूज करेंगे, ओलंपियाड में उस, उनको मैं टच करूंगा, ठीक है। So that's all for today, bye bye, see you soon, all the best.